हेलो दोस्तों, मैं आज आपके पास और एक नई वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा running Mein diet का कितना इंपॉर्टेंट रोल है। दोस्तों कुछ कुछ लोगों को मैंने ये देखा है कि वो अपना वर्कआउट सही तरीके से करते हैं, वर्कआउट में पूरा लगन लगाते हैं, पूरी मेहनत देते हैं, 100% देते हैं वर्कआउट में, लेकिन दोस्तों वो एक चीज़ भूल जाते हैं। वो क्या है दोस्तों? अपना डाइट। दोस्तों वो सही तरीके से डाइट नहीं लेते। उसके बाद दोस्तों वो बोलते हैं कि सर हमारा परफॉर्मेंस क्यों नहीं बढ़ता, हमारा स्पीड, हमारा एंड्योरेंस, हमारा परफॉर्मेंस क्यों नहीं बढ़ रहा, हम कमज़ोर क्यों हो रहे हैं, अंदर से कमज़ोरी फील क्यों हो रही है। दोस्तों अगर आप अच्छे तरीके से डाइट नहीं लोगे तो आपका परफॉर्मेंस नहीं बढ़ेगा, आप कमज़ोर से फील करोगे, ना आपका स्टेमिना बढ़ेगा ना आपका एंड्योरेंस बढ़ेगा। इसलिए दोस्तों रनिंग के साथ साथ वर्कआउट के साथ साथ आपको अच्छी डाइट लेना ज़रूरी है। दोस्तों जो मैं आपको डाइट बताऊंगा वो दोस्तों आप फॉलो कर सकते हो, चाहे आप 100 मीटर के रनर हो, 200 मीटर, 400 मीटर, 800 मीटर, 1600 मीटर, नहीं तो दोस्तों 3200 मीटर, 5 किलोमीटर। अगर आप इनमें से कोई भी इवेंट भागते हो, आर्मी की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों आप ये डाइट फॉलो कर सकते हो। दोस्तों नॉर्मल इंसान जो होते हैं उनको 2000 कैलोरीज चाहिए होती है, 1800 से 2000 कैलोरीज चाहिए होती है, पूरे दिन में इंटेक करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों जो रनर्स होते हैं उनको दोस्तों 3000 से 3200 कैलोरीज चाहिए होती है, क्योंकि दोस्तों वो हाई इंटेंसिटी वर्कआउट करते हैं। इसलिए दोस्तों जो मैं आज आपको डाइट बताऊंगा वो दोस्तों अगर आप वो डाइट अच्छे से फॉलो करते हो तो आपका परफॉर्मेंस भी बढ़ेगा और दोस्तों आप फिट भी रहोगे। दोस्तों चलो आओ देखते हैं डाइट। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को शेयर करना ना। दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा आपको सुबह से लेकर रात तक आपको क्या खाना है और आपको डाइट में क्या लेना है। सबसे पहले दोस्तों मैं मॉर्निंग से स्टार्ट करता हूँ। जब आप उठते हो सुबह सुबह तो दोस्तों आपको एक गिलास पानी पीना है। उसके बाद दोस्तों मॉर्निंग वर्कआउट से पहले आधे घंटे पहले आपको 2 बनाना कंज्यूम करना है, जिससे कि आपको भूख भी नहीं लगेगी और आपके अंदर एनर्जी बनी रहेगी पूरा वर्कआउट कंप्लीट करने के लिए। दोस्तों अगर आप 2 बनाना खा के जाते हो तो आपके अंदर पूरा एनर्जी रहेगा, आप अपना वर्कआउट पूरे अच्छी तरीके से कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों वर्कआउट करने के बाद आपको दोस्तों अपने साथ चना, सोयाबीन और दोस्तों ये सारी चीज़ें आप लेके जा सकते हो। उसके बाद आपको वर्कआउट करने के बाद ये सारी चीज़ें आपको खानी है। उसके बाद वर्कआउट के आधे घंटे बाद आपको ब्रेकफास्ट में आपको दोस्तों आधी लीटर दूध पीना है, 2 अंडे खाने हैं। उसके बाद ओट्स खा सकते हो, 2 रोटी खा सकते हो, सब्ज़ी खा सकते हो, जो आपके घर में अवेलेबल होगा वो खा सकते हो। उसके बाद दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हो ये रिवाइटल एच है दोस्तों, ये आप कैप्सूल ले सकते हो। दोस्तों मैं भी ये कैप्सूल लेता हूँ क्योंकि दोस्तों हम जो पूरे दिन में खाना खाते हैं, हमारे खाने में दोस्तों हमें ना मिनरल्स ना विटामिन्स, दोस्तों ये सारे मिनरल्स और विटामिन सही तरीके से नहीं मिलते हैं, इसलिए दोस्तों मैं इसको यूज़ करता हूँ, आप भी इसे यूज़ कर सकते हो। दोस्तों मैं इस चीज़ का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा, ना मुझे इस चीज़ के पैसे मिल रहे हैं, बस मैं आपको बता रहा हूँ जो मैं मैं यूज़ करता हूँ वही मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा आपको लंच में क्या खाना है। दोस्तों आपको इवनिंग वर्कआउट से 2.5 या 3 घंटे पहले अपना लंच कंज्यूम करना है। दोस्तों अगर आप 2.5 या 3 घंटे पहले नहीं करते, अगर आप वर्कआउट से 1 या 2 घंटे पहले आप लंच खाते हो तो दोस्तों जब आप प्रैक्टिस करने जाओगे तो आपका पेट भारी भारी सा लगेगा और आप वॉमिटिंग भी कर सकते हो। इसलिए दोस्तों आपको 2.5 या 3 घंटे पहले वर्कआउट से, इवनिंग वर्कआउट से 2.5 या 3 घंटे पहले अपना लंच कंज्यूम करना है, जिससे कि आपकी बॉडी में पूरी एनर्जी बनी रहेगी और आप अपना वर्कआउट भी अच्छे से कर सकते हो। और दोस्तों आपको लंच में आपको राइस लेना है। राइस इसलिए बोल रहा हूँ, राइस को आपको भूलना नहीं है, राइस को आपको छोड़ना नहीं है दोस्तों, क्योंकि राइस में कार्बोहाइड्रेट होता है, जिससे कि दोस्तों आपको लॉन्ग रनिंग, अपना वर्कआउट अच्छे से करने में मदद करेगी, आपको एनर्जी प्रोवाइड करेगी। राइस लेना है, दाल लेना है, दाल में अच्छे से प्रोटीन मिलेगा आपको, राइस, दाल, सब्जी। उसके बाद दोस्तों आपको सलाद ऐड करना है। दोस्तों ये सारी चीज़ें आप खा सकते हो, कोई भी सब्ज़ी खा सकते हो और लंच जो आपके घर पे बनेगा वो आप खा सकते हो। दोस्तों अब आपको इवनिंग के वर्कआउट के आधे घंटे पहले आपको एक बनाना कंज्यूम करना है एनर्जी के लिए। उसके बाद दोस्तों आपको अपना वर्कआउट स्टार्ट करना है। वर्कआउट करने के बाद, वर्कआउट ख़त्म होने के बाद दोस्तों आपको अपने साथ एक एप्पल लेके जाना है, एप्पल खाना है। उसके बाद दोस्तों आपको पीनट बटर और ब्रेड आपको अपने साथ लेके जाना है और आप पीनट बटर ब्रेड खा सकते हो। दोस्तों मैं कैसे बनाता हूँ आप जैसे देख सकते हो, ये जैसे 2 आप ब्रेड ले सकते हो, 2 ब्रेड, पीनट बटर लगाया, उसके बाद आप बनाना काट के ऊपर डाल के उसके बाद आप खा सकते हो। दोस्तों ये रेसिपी मैंने खुद बनाई है, मैं ऐसे ही खाता हूँ। उसके बाद हर रोज़ मैं इसको चेंज करता रहता हूँ, क्योंकि अगर आप एक ही चीज़ बार बार खाओगे तो, रोज़ खाओगे तो आप बोर हो जाओगे। आप इसके अंदर कुछ भी चीज़ें ऐड कर सकते हो जो आपको अच्छी लगेगी। दोस्तों आप पीनट बटर जो होता है आप नॉर्मल भी ले सकते हो, नहीं तो दोस्तों आप चॉकलेट फ्लेवर भी ले सकते हो। चॉकलेट फ्लेवर ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसलिए आप चॉकलेट वाला लेना, जिससे कि आपका टेस्ट भी बना रहेगा। और दोस्तों पीनट बटर लेने से ये होता है कि आपको कैलोरीज ज़्यादा मिलेगी। जो आपने इवनिंग में वर्कआउट किया, आपने कैलोरीज इतना वेस्ट किया है दोस्तों, वो सारी आपको कैलोरीज मिल जाएगी, आपको प्रोटीन मिल जाएगा बनाना से। और दोस्तों आप अच्छे से वर्कआउट करने के बाद आप ये चीज़ें ले सकते हो। दोस्तों अब आपको डिनर में ये खाना है कि दोस्तों राइस नहीं तो चपाती, नहीं तो दोस्तों राइस चपाती, नहीं तो दोस्तों आप चिकन भी खा सकते हो, चिकन फिश, नहीं तो कोई भी सब्ज़ी जो हरी सब्ज़ी बनती है वो आप खा सकते हो। दोस्तों जो घर में खाना बनेगा डिनर का दोस्तों वो आप कंज्यूम कर सकते हो। डिनर का कंज्यूम करने के बाद, डिनर कंज्यूम करने के बाद आधे घंटे बाद आपको दोस्तों आधा लीटर दूध पीना है। उसके बाद आपको दोस्तों सो जाना। दोस्तों अब मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगा जो आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। सबसे पहली चीज़ ये है कि दोस्तों आपको अच्छी तरीके से सोना है। पूरे दिन में कम से कम 7 से 8 घंटे आपको सोना है, आपको नींद अच्छे से लेना है, क्योंकि दोस्तों अगर आप अच्छे से नींद नहीं लोगे तो आप वर्कआउट अच्छे से नहीं कर पाओगे, वर्कआउट में पावर नहीं दे पाओगे, आपकी बॉडी रिकवर नहीं हो पाएगी।
इसलिए दोस्तों रिकवरी करने के लिए आपको नींद अच्छे से लेनी पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों आपको पूरे दिन में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है, 7 से 8 लीटर तक आपको पानी पीना है। दोस्तों मैं भी 7 से 8 लीटर तक पानी पीता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप मेरे पास देख सकते हो ये घड़ी, इसमें दोस्तों मैंने अलार्म लगा रखा है, हर एक एक घंटे बाद मैंने अलार्म लगा रखा है, हर घंटे बाद ये वाइब्रेट होता है, उसके बाद मैं आधा आधा लीटर तक पानी पीता हूँ। ऐसे दोस्तों आप भी कर सकते हो, आप अपने फ़ोन में भी अलार्म लगा सकते हो, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपका पानी पीने का टाइम हो गया है और आप पानी पी सको, जिससे कि दोस्तों आपकी बॉडी डिहाइड्रेट नहीं होएगी। और दोस्तों अगर आप डिहाइड्रेट आपकी बॉडी हो जाती है तो आप पानी पियोगे तो डिहाइड्रेशन ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको कोई भी चीज़ें पूछनी है, कोई भी क्वेरीज हो डाइट से रिलेटेड, अगर आपको कुछ भी समझना हो तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हो, नहीं तो आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हो। दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन पे अपना नंबर दे रखा है। और दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, अपने भाई के लिए सब्सक्राइब के बटन को दबाओ। और दोस्तों मैं 10 दिन 11 दिन हो गए जो मैं आपको लिए वीडियो नहीं ले आ रहा था, क्योंकि दोस्तों मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब से मैं दोस्तों आपके लिए वीडियो लाऊंगा और अच्छी अच्छी और नई नई इंटरेस्टिंग वीडियो लाऊंगा। दोस्तों thank you for watching my video. Stay fit, stay healthy, stay at home.